यदि सूर्य सत्य है और चंद्रमा भी है तो ये भी उतना ही सच है कि भारत भी स्वतंध्र होगा ये कहानी है मलका नगरी के गांधी की जिससे डर कर ब्रिटिश हुकूमत ने उन्हें सरे आम भासी पर लटका दिया उडिसा के कुराफुट विद्रों में जिसने आजादी की लडाई में अपनी सबसे बड़ी आहुती दी थी वे थे लक्षमन नायक जंगलों में वहां के लुगों की जमीनों पर कबजा किया जा रहा था लक्षमन नायक फिरंगियों की हर चाल पर नजर बनाए हुए थे जहां उन्होंने महात्मा गांधी के आहवान पर 21 अगस्त 1942 को ठानिय पुलिस टेशन के सामने विशाल धर्ना दिया लक्षमन नायक के सधर्ना प्रदर्शन से हुखूमत इतना बौफला गई थी कि उन्होंने प्रदर्शन कारियों पर गोली चला दी अचानक हुए इस हमले में पांच क्रांतिकारी शहीद हो गए और कई घायल हो गए और उन्होंने लक्षमन नायक को जूटे केस में फसा दिया और 19 मार्च 1943 को उन्हें बेरमपुर जेल में फासी दे दी गई आजादी का एक और मतवाला अपनी मिट्टी के लिए लड़ते हुए श्रहीद हो गया और उनकी परिकल्पना कुछ ही साल बाद साकार हो गई कि भारत को एक दिन आजादी जरूर मिलेगी मा भारती के मतवाले सपूत लक्षमन नायक को हम करते है नमन